पीले दाथ वाली बहू रंजना कब भी ब्रश नहीं करते थी उसे कितनी बार उसके माबापने डाटा लेकिन उसका कोई असर उस पर होता ही नहीं था जिस कारण से उसके दाथ पीले पीले हो जाते हैं शादी के बाद अरबहू वैसे तो तुझ में कोई कमी नहीं है पर तेरे दाथ दाथ इतने पीले कैसे हैं बेटा कैसे मतलब कुछ सरजरी थोड़ी न कराई है वो तो क्या नाम में ब्रश नहीं करती थी तो पीले हो गए अब क्या करो आप कहे तो लाल करवालो या फिर काले यार ये क्या है क्यों मा से लड़ रही हो लड़ रही हूँ अरे मैं लड़ रही हूँ या ये बूल रही है कि दाथ पीले है पीले अरे तपस्या थोड़ी ना किया इनने पीले करने के लिए बकाइदा ब्रश नहीं किया है बिस साल तक तब जाकर ची कैसे बात कर रही हो ये उस वक्त तो पीले नहीं थे जब हम लोग तुम्हें देखने आये थे अरो तब साफ करवाली आ होगा डेंटिस्ट के पास जाकर अब देखो क्या से पीले पीले लग रहे है रंचना सास की तरफ कुस्टे से देखती है फेर शुरू हो गई पीले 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 अरे पीले तो तब भी थे जब मेरे हाथ का रसगुला उड़ा उड़ा कर खा रही थी और बोल रही थी लड़की नहीं गुणों का ख़जाना दे रहे भाई साबा अब बुलुक करती भी तु क्या करती पीली दाथ वाली बहु पल्ले पड़ी थी तो जेलना तो था ही एक दिन किर्टन में रंजना गाना गा रही थी अरा कामला बहान मा का द्वार आया तो सब शुद्धों कराता है फिर अपनी बहु को ब्रश भी नहीं करवाती तुम दूर से पीले पीले दाथ भक्ती में बाद आउट पन्न कर रहा है और अकोई दो साल के बच्ची थूड़ी ना लेकर आई हूं मैं बहु बनाकर अच्छी खासी लड़की है अरे कैसे करवाओं ब्रश ये तो उसे खुद करना चाहिए ना अब माबाप तो इसके जैसे तैसे इन डिपता दिये ये नहीं सोचा कि सास कैसे संभालेगी सास बहु को लेकर घर आ जाती है लेकिन सोच लेती है कि आप इसे लेकर कहीं नहीं जाएगी अगले रोज बक्त कहती है अरे क्या हो गया? मंदिन नहीं जाना क्या? किर्टन का वक्त हो रहा है मेरी मधरवाणे से कानाजी जागते है और सोते है आप तो जानती है ना उनकी भक्ती में कितना मन लगता है मेरा? मैं तो मित्विक नहीं लग रही है मेरी आराम करूँगी मैं तब यह छीख नहीं लग रही है अब बहुक तब इसके छीप नहीं संपनीद है क्या मूह दिखाऊगी आप ? सांस को बहु की बात पर गुशा आजाता है मैं क्या मूह दिखाऊऊँगी इस की चंदा तो ना राकर समजी अपने मूह की चंदा कर जो यह ङपिले पिले दाथले कर हर जगे पहुँच जाती है पता है लोग कितना मजाग बनाते हैं ना जी ना मैं नहीं जाना कहीं तेरे साथ तो ये बात है कोई ना मत जाओ मैं अपने कमरे में ही बैठ कर भर्ति कलूंगी उपर वाला दाथ थोड़ी ना देखता है मन देखता है भाव ना देखता है और अरा बोस बोस तू सब कुछ दिखा बस ये सफेद चमकदा दात ना दिखाना किसी को है जा यहां से बहो को सास की बात का कोई फर्ट नहीं पड़ता वो तो जैसी थी वैसी ही रह जाती है सुब़ नहा कर किचन में खाना बनाना फिर खाना खाना किर्तन भजन करना और सो जाना एक दिन माजी मैं सहल की घर जा रही हूँ शाम को लेट आऊंगी जाना मैंने कौँ सा तीर्यार तिकानी है घर पर बैठ कर रंजना सहल की घर जाती है जहां वो पार्टी में जाने की तैयारी कर रही होती है अरे शिखा कहा जाने की तैयारी कर रही है मैं गलत वक्त पर आ गई क्या अरे नहीं यार उरता से ये वक्त पर आई है मैंने ये साड़ी और जूलरी निका लिए यार शाम को इनके ओफिस के एक पार्टी में जाना है बताना कैसा लग रहा है ये सब नहीं यार इस ट्रेस के साथ तो वो वाले जुलरी अच्छी लगेगी हाँ हाँ सही बोल रही है मैंने ध्यानी नहीं दिया बिसे तो हमेशा से मस्ट फैशन सेंस रखती है तो तो बड़ा जाती होगी ना पती के साथ पार्टी में रंजना कुछ नहीं भोलती बस सोचती है कि यार काशी बात सही हो जाती पर मैं क्यों नहीं जाती पार्टी में क्या इन लोगों की कोई पार्टी होती नहीं होगी रंजना घर आती है और रात में पती से सवाल करती है एक बात बताईए आप मुझे किसी पार्टी में क्यों नहीं ले जाते क्या आपकी यहां ओफिस में पार्टी नहीं होती पती बिचारा क्या कहता कि दाथ पीड़े है तुम्हारों इसलिए आरे कोई पार्टी होती नहीं हम लोगों के आफिस में तो कहां से लेकर जाओं और मार्केट, मॉल, कहीं वीकेंड घूमना, कहीं तो अरे यार सारे हफते में एक चुट्टी मिलती है तो सुचता हूँ क्या आराम ही कर लो, क्यों रंजना मन मार के रह जाती है पहले कभी सास के साथ मंदिर जाया करती थी, लेकिन वो भी सास ने ले जाना बंद कर दिया घर बैठी-बैठी रंजना बूर हो जाती है, तब ही उससे आइडिया आता है और हो पाई के जाने का सोचती है सासु मा, दो दिनों के लिए ममे के कर जा जा रही हूँ अच्छा ठीक है, आराम से जा और हाँ, मा से कुछ अच्छी आदत सीख कराना कि कैसे शरीर के हर बाग कितना दाथों के सफाई भी ज़रूरी होती है, समझी? शरू हो गई ना, वो लोग आपकी तरह नहीं है कि छोटी छोटी बाद का बतंगड बना दे, उन लोगों के लिए मैं माईने रखती हूँ ना कि मेरे पिले पिले दाथ रंजना मा को बिना बताए, उन लोगों को सब्प्राइज देती है, लेकिन जैसी ही वो दरवाजे पर पहुंचती है, अंदर देखती है कि घर वाले कहीं जा रहे होती है अब मा काश रंजना दिदी के दाथो वाली प्रॉब्लम नहीं होती, तो वो भी हम लोगों के साथ चलती ना बुवाजे की बेटी की शादि में हाँ बेटा, लेकिन अब उसे कौन समझाए, कि उसको उसके पेले दाथ नहीं दिखते, लेकिन उसके आसपास के लोगों को कितना इंबरेसिंग फील कराते है मुझे तो कितनी बार उसके स्कूल की टीचर ने शिकायत की, कि उसके साथ कोई लड़की बैठना भी नहीं चाती और नाहीं कॉलेज में कोई उससे बात करना चाता था, लेकिन पता नहीं क्यों उसे ये बात समूझ में यहीं आती कोई कमी नहीं है उस लड़की में बस यही के दाथ पिले है वो तो भला हो जीजाजी और उनकी मा का जो दीदी को जैसी है वैसे ही रखा हुआ है रंचना को अपने घरवालों की बात सुनकर बहुत दुख होता है वो सोचती है कि वो क्या करे लेकिन फिर वो सीधा डंटिस्ट के पास जाती है अपने दाथ चमकाती है और कसम खाती है कि वो रोज ब्रश करेगी और क्या हो गया तुम तो दो दिनों के लिए गई थी ना पर कोई ना अच्छा है चलो आ गई तो रेंजना सास के सामने आकर खड़ी हो जाती है और पूरी स्माइल करती है उसके चमकदार दातों को दिखाती हुई माह मुझे माफ कर दीजिए मैंने आप लोगों को बहुत एंबरिसिंग फिल करवाया मैं आज से रोज ब्रश करूंगी